दोस्तों आज की वीडियो में आपको उताने वाले हूँ बहुत ही सुन्दर सिलिव डिजाइन कैसे बना है सबस्क्राइब किजी स्टिचिंग क्लास चैनल बेल आइकोन दमाई लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पिछले वीडियो में रचेश सेंपर मैं आपको भीडियो देखना अन पूरा भूल यी यह वाले यह दो देखे अघर म Дशेक हों को मत Pan तो दोनों बताते हूं तो दीखिए इस तरह से डवल फॉल्ड कर लिया है और दीखिए इसके इविट्स मेंने 9 इंच लिए है और यह 34 साइज की ब्लाउस के लिए है और इसके जो लेंद्ध लिए है वो मैंने 4 इंच लिए है और अभी इसको आपको डिजयन बताते हूं कैसे डालने है तो एक को में साइट में रख देती हूं और एक स्लिप लेती हूं इसके लिए हम सोल्डर यह सेंटर से फॉल्ड कर ले यह में डेर इंचू पर ले रही हू और यहाँ पर एक इंच तक इसकी चोड़ाई लिए है मैंने और इस तरह से मैंने एक बॉक्स बना लिए है अब यहाँ पर हम इसको राउंड से दे देते है तो देखे यह पीस में निकला है इसको में रखके इसकी कहनवास और पट्टी तयार कर लोगी और देखे जो सिलिव मैंने तयार कर ले उसकी मैंने फ्रेंट कटिंग भी कर ले देखे दोनों सिलिव के तो जो एश्टा कटिंग रहती है वह हमारी फ्रेंट साइड में आती है तो यह लेफ्ट साइड का है यह राइट साइड का है तो देखे ज दिखे बिखेगेर काच किए इस दिखें शाए परने की प्रौड़ में। am längu प्रौड़ है उसके 40 पाद पर देखें फी जाए जाए हमें। के प्रौड़ा बबादि वय्जरे में अक्रोच करें के इंठिवह सब्फोरान सां को दिखें तो पहले इस तरह से लवा ले फिर एक साथ स्लिपी निसिंग तो दीगी पट्टी तैयार होगी है अभी हम इसको एश्टेच करते हैं तो इस तरह से रसेट कर ले और जो हमने एश्टा ले लिया इसको इस तरह से फोंड कर ले हम इसको प्लट देते हैं कि नहरे में सराई डाल देते हैं इस तरह से मैंने सेट कर दिया यह मैंने दो लेसली है जो कि इस तरह से आएगी तो यहां पर हम हाफ इंच आगे कि तरह प्लेल ले लेते हैं क्योंकि हम जब इधर से स्टेट लगाएंगे तो सुट जाएगी तो दीखिए इस तरह से ले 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 कर देखिए यहां पर जितना हमारा मार्जन है वहां पर प्लेनलेस ले सकते हैं और मार्जन छोडने के बाद फिर आप यहां मोथी वहला लेस लगा सकते हैं हुआ है हुआ है हुआ है आप तो इस निवार गयप देख लें इस तरह से बरावर से आजए दो भी नहीं रहें टाइट भी नहीं रहें एक दम परावर से बैट जया है और फिर हम यहां तक इसको इस्टेश कर देते हैं कि नीचे भी हमने लेक्स लगा दिये और डाल दिये और मैंने दोनों सिलिफ तैयार कर दिये तो अब देख सकते हैं कितना सुन्दर लुका रहा है तो आप इसासन तरीकी सी सुन्दर सी सिलिफ डिजान बना सकते हैं दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को सेर करें लाइक करें चैनल सबस्क्राइब करें थेंक्यूए